हेलो दोस्तों, सत श्री अकाल, आदाब, नमस्कार। तो आज हम बात करेंगे वीडियो के अंदर कि आप अपने monitor को ओवरक्लॉक कैसे कर सकते हो, चाहे आपका सिक्सटी हर्ट्ज का है, चाहे कितने का भी है, उससे ऊपर आप जा सकते हो। उसका क्या सही तरीका है वो हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। बहुत छोटी सी वीडियो है, पूरा देखना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अगर आपका एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड है तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एनवीडिया कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है, ठीक है। ये हो रहा है, अभी थोड़ा टाइम लेगा। ओके, हो गया। मैं पहले आपको चेक करवा देता हूँ कि मेरा अभी कितने वाला, कितने गीगाहर्ट्ज़ है इसके। हम्म, किधर है, हाँ, एडवांस डिस्प्ले सेटिंग। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो सिक्सटी हर्ट्ज है, फिफ्टी नाइन है, सिक्सटी हर्ट्ज है इसको बोल सकते हो, ठीक है। आगे भी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर सिक्सटी हर्ट्ज, ये देखो सिक्सटी हर्ट्ज है जो मेरा monitor है अभी। ओके, तो इसका हमने कैसे ओवरक्लॉक करना है, इसका क्या तरीका है, तो चलिए वो जानते हैं। पहले अपना एनवीडिया कंट्रोल पैनल ओपन कर लेना है। अगर आपके पास AMD का है तो उसका भी सेम ही है, थोड़ा फंक्शन चेंज होगा लेकिन चीज़ें सेम ही करनी है आपको, ठीक है। तो चेंज रेजोल्यूशन के ऊपर जाना है आपने और यहाँ पर जो भी होगा आपका सिलेक्ट हो जाएगा इधर। तो यहाँ पर यहाँ कस्टमाइज़ कर लेना है इसको, ठीक है, customize, create customize resolution. Okay, तो यहाँ पर ये सेम रहने देना, कोई भी छेड़खानी नहीं करनी है। यहाँ पर आपने चेंज करना है, ठीक है। जैसे सिक्सटी हर्ट्ज है तो इसको हम बढ़ा कर देखते हैं, सेवेंटी कर लेते हैं। चलो सेवेंटी करके इसको टेस्ट करते हैं कि चलता है कि नहीं, ठीक है। तो टेस्ट किया, हम्म, अभी तो चल ही पड़ा है। हाँ ठीक है, अब चल पड़ा, मतलब कि सेवन तक, सेवेंटी तक ये सपोर्ट करता है अभी, ठीक है। और अगर इसको हम और ज़्यादा करना चाहें, फिर से जाना है क्रिएट, सिक्सटी से हम ऊपर जाएं, सेवेंटी फाइव तक करके देखते हैं, टेस्ट। ओके, ये भी चल पड़ा, कोई दिक्कत नहीं है। अभी देख करके देखते हैं हम अपना एट्टी तक, एट्टी कर दे सीधा, चलो फाइव अप कर लेते हैं, ठीक है। एट्टी तक अब मैंने टेस्ट कर रहा हूँ, टेस्ट चल पड़ा, एटी भी चल जाता है। तो एटी तक तो स्टेबल चल रहा है, अभी सपोर्ट कर रहा है, ठीक है। लेकिन आगे देखते हैं इससे आगे कर रहा है कि नहीं। इसको कैंसिल कर देते हैं क्योंकि ये तो रखना नहीं है हमने एटी। ये बार बार ओपन हो रहा है, चल कोई बात नहीं। एटी से ऊपर अगर हम एटी फाइव करते हैं, एटी फाइव, तो 85 गाइस मेरा अनसपोर्टेड आ रहा है, सपोर्ट नहीं कर रहा मेरा जो डिस्प्ले है, तो इसको हम स्किप कर देते हैं, बंद हो जाएगा, ठीक है। वो इंटर का बटन मत दबा देना जब आपका अनसपोर्टेड आता है, अगर इंटर दबा दोगे तो पक्का बंद हो जाएगा भाई, आपको monitor और लगाना पड़ेगा इसको सही करने के लिए, ठीक है। तो स्केप का ना बटन दबा देना सबसे ऊपर वाला, तो ये बैक हो जाएगा। तो ये जितनी प्रोफाइल क्रिएट हुई है इधर देख कस्टमाइजेशन, ये हुई थी सेवेंटी गीगाहर्ट्ज़ तक की, ठीक है। तो मेरा 80 तक, एट्टी फाइव तक नहीं जा रहा है, मैं 84 तक करके देखता हूँ। 84, 84 पर टेस्ट करते हैं, हाँ ये भी हो गया, ठीक है। 84 तक हो गया है मेरा monitor ओवरक्लॉक। लेकिन एक चीज़ आपको बता देता हूँ, जहाँ पर भी आपका स्टेबल रहता है, मान लो कि 84 तक हो गया है, 85 करने पर ये मतलब कि अनसपोर्टेड दिखाता है, तो 84 से आपने 2-3 गीगाहर्ट्ज़ नीचे रखना है ताकि आपको लैग महसूस ना हो। कई बार क्या होता है कि अगर आप पूरा ओवरक्लॉक कर दे तो पूरे फुल स्पीड तक जहाँ तक भी वो जा सकता है, तो क्या होता है कि आपकी स्क्रीन लैग करने लगती है जब आप कोई भी गेम प्ले करते हो। इसको क्या करना है हमने, जैसे 84 है तो इसको हम रख सकते हैं 82 तक रख सकते हैं, ठीक है। मैं कर लेता हूँ, सॉरी भाई अभी गेम नहीं खेल सकता, अभी वीडियो बना रहे हैं। 82 तक कर लेते हैं, ठीक है। इसे आपको लैग वगैरह वगैरह महसूस नहीं होगा और आपकी जो है ना एक क्या बोलते हैं शार्पनेस वो भी बनी रहेगी। अगर पूरा ओवरक्लॉक करोगे तो आपकी शार्पनेस चली जाएगी, वो ब्लर ब्लर दिखने लगेगी आपको, ठीक है। तो 82 तक मेरा करके देखते हैं शार्पनेस वापस आती है कि नहीं। हाँ, तो शार्प भी है पूरा और 82 तक ओवरक्लॉक भी हो चुका है। तो अब आपने क्या करना है इसको चेक करने के लिए, यहाँ पर तो सिक्सटी आर दिखा रहा है, ठीक है। तो अभी आपने जाना है फिर से सेटिंग में, जो पहले वाली आपको दिखाई थी मैंने, दिखा देता हूँ कहाँ से जाना है। डिस्प्ले सेटिंग, डिस्प्ले सेटिंग में जाने के बाद एडवांस डिस्प्ले सेटिंग, ओके। यहाँ पर display adapter properties and monitor, यहाँ पर आपकी प्रोफाइल क्रिएट हो गई है जो भी आपने बनाई थी उधर, ठीक है। तो 84 तक लास्ट तक है तो वो हमने करना नहीं, 82 तक हम कर लेते हैं, ओके। अप्लाई, हाँ ठीक है, कीप चेंजेस। तो ये हमारा जो monitor है अभी 82 गीगाहर्ट्ज़ तक ओवरक्लॉक हो गया है, मतलब कि ये आपको 82 की एफपीएस देगा। जैसे मैंने पिछली वीडियो बनाई थी ना कि 90 एफपीएस कैसे लेकर आए हैं, तो बहुत सारे लोगों का monitor थे जो ना 60 हर्ट्ज़ तक थे। तो उसका फ़ायदा तो ये हो जाता है कि जब ड्रॉप ज़्यादा हो, फ्रेम ड्रॉप होता है, तो तब आपकी हेल्प हो जाती है, 60 40 तक रहता है, ज़्यादा नीचे नहीं जाते। लेकिन अगर आपको 80 तो उसका आपको देखने को भी मिलेगा कि सच में स्क्रीन में 80 एफपीएस आ रहे हैं, क्योंकि वो तभी सपोर्ट करते हैं अगर आपकी स्क्रीन सिक्सटी हर्ट्ज़ से ऊपर हो, बल्कि उतने एफपीएस की आपकी स्क्रीन भी हो गीगाहर्ट्ज़ की। जैसे 82 गीगाहर्ट्ज़ की स्क्रीन, स्क्रीन हो गई है, अगर आपके 80 एफपीएस आएंगे तो आपको महसूस भी होगा कि हाँ 80 एफपीएस में खेल रहा हूँ। तो ये तरीका है, बहुत सही सिंपल तरीका है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है।
तो सेम अगर आपका AMD है तो AMD के अंदर भी सेम ही चीज़ें करनी, चेंज रेजोल्यूशन कस्टम, उसमें कुछ भी आप कर सकते हो, ठीक है, कितना भी रख सकते हो, लेकिन आपने टेस्ट करके इंटर नहीं दबाना है, आपने टेस्ट करके ये देखना कि सपोर्ट कर रहा है कि नहीं। अगर कर रहा है तो इंटर दबाना है, अदरवाइज प्रोफाइल ही क्रिएट करनी है जैसी ये बनाई हुई मैंने। तो बाकी हमें नहीं चाहिए तो उसको मैं डिलीट कर देता हूँ, आप भी कर सकते हो, जो आपको नहीं चाहिए उसको डिलीट कर दो। 84 वाली भी नहीं चाहिए मुझे तो वो मैं डिलीट कर देता हूँ, ठीक है। तो 82 वाली जो है वो रहेगी हमारी, तो 82 तक, 82 तक का भी ओवरक्लॉक हो चुकी थी, ये है तरीका। ऐसा कि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना जो लोग नहीं हो, और साथ में बेल आइकन दबा लेना ताकि मैं जो भी वीडियो लाऊं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। और मैं गेम प्ले भी करता हूँ, वो भी आप देख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक ले take care and bye bye.